Narayan and hi I am Seema and आप सबका ऑनलाइन career academy चैनल पे स्वागत है एंड आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। ठीक है बट उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, आप प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। हमने कल जो है हम नंबर सिस्टम की हमारी फ़र्स्ट क्लास की थी जो कंसेप्ट बेस्ड थी। आज हम कंसेप्ट बेस्ड सेकंड क्लास करेंगे क्योंकि जब तक हमें कंसेप्ट पूरा क्लियर नहीं होगा, हमने बेसिक से स्टार्ट किए हैं तो हमें एक एक छोटी से छोटी बात भी जो है हम आपको डिटेल में बताएँगे ताकि आपके एग्ज़ाम में कुछ भी आ जाए तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो। ठीक है? और ये जो क्लासेस हैं वो आपकी चाहे आर्मी से रिलेटेड हो, SSC, GD, air force, navy, railway, सभी से रिलेटेड जो है ये क्लासेस जो है मैथ्स का कंप्लीट कोर्स होगा यहाँ पे। तो आप क्लासेस जो वो स्किप मत करिए, क्लासेस जो है वो रेगुलर और पूरी कंप्लीट देखने की कोशिश करिए, तभी आपको जो है वो बेसिक से आपकी हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा। ठीक है, तो आज हम नंबर सिस्टम की जो है हमारी सेकंड क्लास जो है वो करेंगे। किसकी? नंबर सिस्टम की। अब सभी कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और साथ-साथ या तो स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। आज मैं आपको बहुत अच्छी-अच्छी चीज़ें बताने वाली हूँ जो आपके एग्ज़ाम में डायरेक्ट पॉइंट आउट करती हैं वो चीज़ें, तो उन चीज़ों को स्किप मत करिए और एक-एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा तो आपको सुनने से ही समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब देखो कल हमने खत ख़त्म किया था, कल हमने जो है वो आपको सारे जो नंबर्स के बारे में बताया था, natural number, even, odd, prime number, वो सब क्या होते हैं, रियल नंबर, रैशनल, इरेशनल। हमने आपको ये तो बता दिया कि नंबर कहाँ से आए और नंबर क्या होते हैं। ठीक है, अब आपके एक चीज़ और आ जाती है कि अगर आपको ये भी आपके बहुत बेसिक चीज़ है कि नंबर सिस्टम में आपको एक चीज़ आपने सुना है असेंडिंग ऑर्डर। क्या होता है? असेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, जिसको आप हिंदी में क्या बोलते हैं? आरोही क्रम। आरोही क्रम। ठीक है, ये क्या होता है आपका असेंडिंग ऑर्डर, जिसको आप कैसे लिखते हैं संख्याओं को छोटे से बड़ा। कैसे लिखते हैं? छोटे से बड़ा। असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटे से बड़ा। ठीक है, अब आपको चार संख्याएँ दे दी, forty six, seventy four, twenty four और थर्टी टू। ठीक है, अब आपको इसको आरोही क्रम में लिखना है। अगर आपको आ गया, अगर आपको नहीं पता होगा तो आप क्या करोगे, आपको पता ही नहीं है असेंडिंग ऑर्डर होता क्या है। तो असेंडिंग ऑर्डर में कैसे लिखना है, सबसे छोटी संख्या आपकी ट्वेंटी फोर है, उसके बाद आपकी थर्टी टू है, उसके बाद आपकी फोर्टी सिक्स है और उसके बाद आपकी सेवेंटी फोर है। This is your ascending order.
इस सीक्वेंस को आप क्यों, क्या बोलोगे? असेंडिंग ऑर्डर, आरोही क्रम बोलोगे, ठीक है। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको बतानी ज़रूरी है, इसलिए मैं एकदम छोटी से छोटी चीज़ भी कोई भी आपकी रह ना जाए, इसलिए हर चीज़ बता रही हूँ, ठीक है। एक होता है आपका असेंडिंग ऑर्डर, इसमें दूसरा क्या होता है आपका? दूसरा हो जाएगा आपका डिसेंडिंग ऑर्डर। क्या हो जाएगा? डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। इसको आप हिंदी में क्या बोलते हैं? अवरोही क्रम। क्या बोलते हैं? अवरोही क्रम। ये क्या होता है? ये होता है आपका बड़े से छोटा। क्या होता है? बड़े से छोटा, ठीक है, क्लियर। अब जैसे वही संख्या हमने ले ली forty six, seventy four, twenty four और थर्टी टू। अब आपको बोल दिया कि इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में आप जचाइए, ठीक है, इसका डिसेंडिंग ऑर्डर बताइए, अवरोही क्रम बताइए। तो अवरोही क्रम का मतलब क्या होता है? बड़ी से छोटी संख्या की तरफ जाना, ठीक है। तो सबसे पहले आप किसको लिखोगे? बड़ी को, सेवेंटी फोर, उसके बाद आप फोर्टी सिक्स, उसके बाद आप थर्टी टू और उसके बाद आप twenty four. This is your descending order, अवरोही क्रम, ठीक है। ये तो बहुत बेसिक हमारी फर्स्ट क्लास से आ जाता है, लेकिन कई बार किसी को नहीं भी पता होता, इसलिए हमने ये चीज़ भी आपको क्लियर कर दी है, ठीक है। अब हम हमारे नेक्स्ट उस पे चलते हैं। नेक्स्ट क्या है? देखो नेक्स्ट है, आपको एक चीज़ पूछ ली जाती है, अगर आपके एग्ज़ाम में आ जाए, ये डायरेक्ट पूछा जाता है, अगर आपको नहीं पता होगा तो आप कहाँ से बताओगे, और अगर आपको डायरेक्ट ही पता होगा तो आपका बिल्कुल टाइम सेव हो जाएगा। देखो आपको पूछ लिया जाता है, अब आपको ये पता है दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताइए, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताइए फास्ट। दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होती है बताइए। तो दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या आप बोलोगे मैडम 99 होती है, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या। आपको ये तो पता है, आपको ये पूछ लिया जाए तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, आप बता दोगे नौ सौ निन्यानवे। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या आप बता दोगे नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, ठीक है। इस तरह से पाँच, छः, सात, आपको कितना भी पूछ लिया जाएगा, अंकों की सबसे बड़ी संख्या तो बता दोगे आप, ठीक है। अब आपको एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता है, ये बोला जाता है कि दो अंकों की कितनी संख्या संभव है, दो अंकों की कितनी संख्या संभव है? बताइए। दो अंकों की कितनी संख्या संभव है? अब इस क्वेश्चन का आप आंसर दीजिए। तो आप शायद दो अंकों की तो बता दोगे, लेकिन उससे आगे अब दो अंकों की कितनी संख्या संभव है, दो अंकों की टोटल कितनी संख्या होती है? तो इसके लिए आप क्या करोगे, सीधा सा तरीका है, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितनी होती है? 99। इसने पूछा है कि दो अंकों की कितनी संख्याएँ संभव है, मतलब दो अंकों से बनने वाली कितनी संख्याएँ। तो आपको पता है दो अंकों की संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, ये तो आपको पता है टेन से स्टार्ट होती है और 99 पे ख़त्म होती है दो अंकों की, ठीक है, आपको पता है ना ये चीज़। लेकिन आपको तो ये पूछा है कि दो अंकों की कितनी संख्याएँ संभव है, टोटल कितनी संख्याएँ। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे दो डिजिट्स की हाईएस्ट जो संख्या है वो लिखोगे, ठीक है, उसमें से एक डिजिट की हाईएस्ट जो संख्या है वो घटा दो। एक डिजिट की क्या होती है? नाइन। नाइन्टी नाइन में से हो गया नब्बे, तो दो अंकों की कितनी संख्याएँ पॉसिबल है? नाइन्टी, ठीक है, कितनी संख्या पॉसिबल है? नाइन्टी। तो नाइन, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या में से एक अंक की सबसे बड़ी संख्या घटा दो तो आपकी दो अंकों की संख्याएँ आ जाएँगी। अब इसी तरह आपको पूछ लिया जाए तीन अंकों की, तीन अंकों की कितनी संख्या संभव है बताइए। अब तीन अंकों की कितनी संख्या संभव है बताइए आप। तो इसमें आप क्या करोगे, आपने दो अंकों की तो बता दी, चलो दो की तो बता सकते थे आप। अब तीन अंकों की बताने के लिए आप क्या करोगे, तो आप क्या करोगे, तीन अंकों की हाईएस्ट संख्या, हाईएस्ट जो डिजिट है वो लिख लो, क्या है? नौ सौ निन्यानवे। तीन अंकों की हाईएस्ट डिजिट यही है ना। इसमें से दो अंकों की हाईएस्ट डिजिट घटा दो। दो अंकों की हाईएस्ट डिजिट आपकी क्या है? Ninety nine. तो नौ सौ निन्यानवे में से आप नाइन नाइन घटाओगे तो आपका क्या आ जाएगा? नौ सौ। तो आपकी कितनी, तीन अंकों की कितनी संख्याएँ संभव है? नौ सौ। तीन अंकों की नौ सौ संख्याएँ संभव है, उससे ज़्यादा नहीं बन सकती हैं, ठीक है। अब ऐसे ही बोल दे आपको चार अंकों की, तो आप क्या करोगे? अब सीधा सा तरीका है, अब तो आपको एकदम फास्ट फॉरवर्ड आ गया है कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, उसमें से हमें पता ही है तीन अंकों की हम सबसे बड़ी संख्या को घटा देंगे। तो हमारा क्या आ जाएगा? नाइन थाउज़ेंड। कि चार अंकों की कितनी संख्या ये संभव है? नौ हज़ार। हमें कुछ देखने की, सोचने की ज़रूरत नहीं है, ये तो हमें इजीली आ गया। ठीक है? हमने क्योंकि ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पुटअप हो जाता है, आपको पूछ लिया जाए कि तीन अंकों की कितनी संख्याएँ संभव है तो आपको अगर पता है तीन अंक तीन अंकों की हाईएस्ट कितनी संख्याएँ हो सकती है तो आपको अगर पता है तो आप सीधा करोगे कि हाँ हाईएस्ट जितनी तीन अंकों की संख्या उसमें से दो अंकों की लो हाईएस्ट संख्या को घटा देंगे तो हमारी तीन अंकों की हाईएस्ट जो है वो संख्या आ जाएगी। तो अगर आपको पता होगा तो कर पाओगे, नहीं पता होगा तो ये छोटी छोटी चीज़ें नहीं कर पाओगे, फिर तो आप लिखने बैठ जाना वो, आपका आंसर रॉन्ग। ठीक है? इसलिए छोटी से छोटी चीज़ को इसका स्क्रीनशॉट ले लो या लिखते रहो, ठीक है? अब देखो नेक्स्ट चीज़। अब एक चीज़ कई बार आपके क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है? एक ये तो था हमारा कि हमारी कितनी पॉसिबल संख्याएँ हो सकती हैं, हमने वो बताया। एक आपको क्वेश्चन दे दिया, डिजिट दे दी आपके six one four two five, और आपको बोल दिया इससे बनने वाली, इससे बनने वाली स्मॉलेस्ट नंबर और हाईएस्ट नंबर, मतलब इससे बनने वाली स्मॉलेस्ट संख्या और हाईएस्ट संख्या, उसका क्या बताना है आपको? सम बताना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके हाईएस्ट संख्या बनानी पड़ेगी, लोएस्ट संख्या बनानी पड़ेगी और फिर उसका टोटल करेंगे हम, इतने स्टेप करेंगे, ठीक है। अब आपको आंसर दे दिए जाते हैं five two nine five six, B option है आपका five two nine six five, C option है आपका seven seven eight seven seven, ठीक है। डी ऑप्शन है आपका seven seven eight six eight, okay, D option ये है आपका। तो अब अगर, अगर आपको देख रहे हो, अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ तो आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं करना, क्योंकि आपको क्या करना है, देखो आपको आंसर से ही समझ में आ रहा है कि आपकी स्मॉलेस्ट संख्या जो है वो कहाँ से स्टार्ट होगी। स्मॉलेस्ट संख्या जो है, स्मॉलेस्ट नंबर वन से स्टार्ट होगा और किस पे खत्म होगा, सबसे हाईएस्ट नंबर क्या है इसमें छः है डिजिट, तो इस पे खत्म होगा। इसी तरह आपका हाईएस्ट नंबर जो है वो कहाँ से स्टार्ट होगा, सिक्स से स्टार्ट होगा, वन पे खत्म होगा, तो इसका टोटल सेवन, इसका सेवन, ठीक है? क्या है? इसका सेवन और इसका सेवन। तो लास्ट में आपका सेवन कहाँ पे आ रहा है? ये आ रहा है और किसी में है ही नहीं तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको और कुछ देखने की ज़रूरत नहीं। इस तरह से थोड़ा माइंड यूटिलाइज कीजिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए और अपने जो है वो टाइम को सेव करके फिर क्वेश्चंस को करने की कोशिश करिए, ठीक है? ये कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो है वो मैं बार बार आपको रिपीट कर रही हूँ, क्योंकि एग्ज़ाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं तो उसमें हमारा टाइम बहुत सेव हो जाता है, ठीक है? अब देखो नेक्स्ट, ये एक चीज़ थी जो मैंने आपको बताई। अब देखो, अब हमारी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आती है नंबर सिस्टम की, जो आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो किसके हैं? यूनिट डिजिट के। अब मैं आपको ये अच्छे से समझ लेना, यूनिट डिजिट का मैं आपको हर एक बताऊंगी कि अगर जीरो आ जाता है तो हमारा क्या यूनिट डिजिट होगा, मतलब आंसर क्या होगा, वन होगा तो क्या, two, three, four, five, six, seven और एट और नाइन। मैं आपको सारे एक एक करके समझाऊंगी, ध्यान से समझ लेना। अब देखो, आपको यूनिट डिजिट पूछा जाता है तो यूनिट डिजिट पूछा जाता है तो आपको एक तो सिंपल यूनिट डिजिट पूछ लिया जाता है कि पच्चीस इंटू तीस, इसका यूनिट डिजिट इकाई अंक क्या होगा बताइए। जो लास्ट वाला अंक है, जो इकाई अंक, वो क्या होगा? तो आप क्या करोगे, पाँच को इस जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो, आपका यूनिट डिजिट क्या आ गया, जीरो। आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं है। एक तो ये चीज आ गई, आपको दे दिया पाँच इंटू दो इंटू छः इंटू आठ, आपको पूछ लिया इसका इकाई अंक बताइए, तो आप कैसे बताओगे, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी दस, दस का जीरो, जीरो को छः से करोगे जीरो, जीरो को आठ से करोगे जीरो, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, यूनिट डिजिट आ गया, आ गया ना। अब देखो, अगर आपको बड़ा दे दिया जाए six seven four into two one eight into four three seven into five one three, अब इसका आप यूनिट डिजिट बताइए। अगर आपको बोल दिया जाए कि आप इसका यूनिट डिजिट, तो कैसे बताओगे? आगे की दो दो दो, दो जो डिजिट्स हैं उनको छोड़ दो, इनको को आपको कोई मतलब नहीं है इन दो डिजिट्स का, आपको सिर्फ लास्ट वाले डिजिट से मतलब है, क्योंकि हमें इकाई अंक पूछा है, लास्ट का अंक पूछा है। तो देखो चार आठे बत्तीस, बत्तीस का दो, फिर दो को सात से करोगे दो साते चौदह, चौदह का चार, चार तीय बारह। हमें लास्ट में चाहिए क्या, जब यूनिट डिजिट चाहिए तो लास्ट वाली संख्या को मल्टीप्लाई करते जाओ और उसका लास्ट जो डिजिट है वो अंक जो है उठाते जाओ और लास्ट में मल्टीप्लाई करते जाओ, आपका आंसर आ जाएगा। तो चार आठे बत्तीस, बत्तीस का दो, दो साते चौदह, चौदह का चार, चार तीय बारह और बारह का दो, तो आपका यूनिट डिजिट क्या आ गया, इसका आंसर आ गया दो। ये तो थी यूनिट डिजिट्स की बिल्कुल बेसिक चीज़ जो आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है।
अब मैं आपको यूनिट डिजिट की जो इम्पोर्टेंट चीज़ है स्टेप बाय स्टेप वो समझा रही हूँ, ठीक है। देखो, एक आपका यूनिट डिजिट का क्वेश्चन क्या आता है, x की पावर n, इस तरह से आपको पावर दे दी जाती है, y की पावर y की पावर z, इस तरह से दे दी जाती हैं और आपको क्या करना होता है, आपको यूनिट डिजिट पूछ लिया जाता है, इकाई अंक पूछ लिया जाता है। तो उस कंडीशन में आप क्या करोगे, ठीक है, बट उसका भी सॉल्यूशन है हमारे पास। देखो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, देखो सबसे पहले सबसे पहले हम यूनिट डिजिट इकाई अंक का फर्स्ट जो रूल है वो पढ़ते हैं। वो क्या है, जब भी आपका कोई भी संख्या का यूनिट डिजिट एक आए, जीरो आए, एक आए, पाँच आए, छः आए, तो उसकी जो घात है वो कुछ भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता। यदि किसी भी संख्या का यूनिट डिजिट आपका वन, जीरो है, वन है, फाइव है, सिक्स है, तो उसकी घात जो है कुछ भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता, घात का कोई भी फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों नहीं पड़ता वो भी बताएंगे। उस कंडीशन में यदि आपका जो आधार है उसका यूनिट डिजिट मतलब जो संख्या है, जैसे आपकी फाइव सिक्स जीरो ये संख्या है, इसकी पावर घात दे दी आपको टू वन थ्री, ये कुछ भी हो आपको कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे जीरो आ गया तो इसका यूनिट डिजिट आपका जीरो ही आएगा। आप आईज क्लोज करके उसका यूनिट डिजिट जीरो कर देना। इसी तरह यदि आपकी संख्या है इसका यूनिट डिजिट यहाँ पे वन होता है तो इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह आपका यूनिट डिजिट यदि फाइव है और यहाँ पे आपका फाइव आ जाता है यूनिट डिजिट, तो आपको ये ऊपर वाला नहीं देखना, आपका आंसर क्या आ जाएगा, फाइव यूनिट डिजिट। इसी तरह अगर आपका यूनिट डिजिट सिक्स है तो आपका आंसर भी क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है। एक बार इसको इरेज कर देते हैं, ये मैंने आपको समझाने के लिए बताया है कि एक बार फिर से सुन लीजिए। यदि कोई भी आधार मीन्स कोई भी संख्या उसका यूनिट डिजिट जीरो एक पाँच छः आ जाए तो उसकी घात कुछ भी हो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता, उसका यूनिट डिजिट जो है वो हमेशा जीरो एक पाँच छः ही आएगा। जो उसका आधार रहेगा यूनिट डिजिट वही यूनिट डिजिट उसका आंसर होगा। ठीक है, क्लियर।
देखो, अब एक चीज़ और बताती हूँ मैं आपको इसी में, जैसे आपको ये दे दिया टू फोर फाइव सिक्स और इसकी पावर दे दी टू वन थ्री टू। अब आप इतनी बड़ी पावर एक बार तो देख के ऐसे हो जाओगे कि इतनी बड़ी पावर हम कैसे सोल्व करें, तो ये तो क्वेश्चन हमें आता ही नहीं। लेकिन डोंट वरी, आपको बताया हुआ है मैडम ने कि यदि किसी भी यूनिट डिजिट, किसी भी संख्या का यूनिट डिजिट सिक्स है तो हमें पावर देखने की ज़रूरत नहीं, उसका आंसर सीधा सिक्स आएगा। अंडरस्टैंड? अब देखो, अगर अब आपको एक चीज़ और बताती हूँ, अगर अब आपको बड़ी दे दी जैसे thirty two, seven two five, ठीक है, इसकी पावर ट्वेंटी थ्री, और अब आपको थ्री वन जीरो, इसकी पावर फिफ्टी सिक्स, और अब आपको बोल दिया कि इसकी यूनिट डिजिट बताइए, तो अगर आपको नहीं पता तो आप सोल्व करने बैठ जाओगे और आपके पाँच मिनट चले जाएंगे, उसमें भी ये नहीं निकलेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको पता है कंसेप्ट कि वन किसी की भी यूनिट डिजिट है तो उसका आंसर कितना आएगा, वन ही आएगा, क्योंकि वन को आप कितने से भी मल्टीप्लाई करते हो ऑलवेज क्या आता है आपका, वन ही आता है। सेकंड चीज़ क्या है, फाइव का भी आपको सेम पता है कि फाइव को किसी भी चीज़ से, मतलब फाइव को उस कितना भी स्क्वायर निकालो आप तो ऑलवेज आपका क्या आएगा, फाइव ही आएगा। पाँच को पाँच से मल्टीप्लाई करते रहो करते रहो करते रहो, देखो पाँचू पाँचू पच्चीस, पच्चीस पाँचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पाँचे छः सौ पच्चीस, तो ऑलवेज आपका क्या आएगा, पाँच ही आएगा। जीरो तो हमेशा जीरो आएगा ही। अगर आपको ये कंसेप्ट ध्यान है तो आप दो मिनट, आप दस सेकंड भी नहीं लगाओगे इस क्वेश्चन को करने में। पाँच और एक छः, इसका यूनिट डिजिट आपका क्या आ गया, सिक्स आ गया। तो आपको बिना सोचे समझे आप इसका आंसर कर सकते हो, ठीक है। It's clear first rule. एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ कि किसी भी संख्या का यूनिट डिजिट यदि जीरो एक पाँच छः है तो उसकी पावर कुछ भी हो, हमें डजेंट मैटर, उसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता। हमें जो उसकी जो यूनिट डिजिट होगी वही उसकी यूनिट डिजिट होगी, जो संख्या का यूनिट डिजिट है वही हमारा आंसर भी होगा, ठीक है। इट्स क्लियर, समझ आया? अब देखो, अब हम हमारे नेक्स्ट जो रूल है उस पर चलते हैं, ठीक है। देखो सेकंड क्या है, सेकंड वाला क्या है, देखो सेकंड वाला अब हम टू का रूल बताएंगे। यदि कोई भी जो हमारी संख्या, मतलब जो आधार, उसका यूनिट डिजिट यदि इकाई अंक आपका क्या आ जाता है, टू आ जाता है, तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। जैसे Five two three six two इस तरह से आ जाता है। तो आप जैसे ये आ गया आपका और यहाँ पे आ गया आपका टू थ्री फाइव, ठीक है। अब आप इसका आंसर क्या निकालोगे, समझे? ये चीज़ दी है। तो अब इसका मैं आपको रूल बता रही हूँ कि इसका जब भी कोई यूनिट डिजिट उसका आधार दो है तो आप क्या करोगे, आपको पता है टू की पावर फोर हमेशा क्या होती है, उसका यूनिट डिजिट क्या होता है, सिक्स। क्योंकि टू को यदि चार बार मल्टीप्लाई करते करते हो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, ऑलवेज उसका यूनिट डिजिट क्या आएगा, सिक्स आएगा। तो आप क्या करोगे, हमेशा जो पावर होगी उसको किससे डिवाइड करोगे, चार से। चार से भाग दोगे, क्या करोगे, चार से भाग दोगे। तो अब हम इसको सोल्व करते हैं। चार से भाग देने पे जो, क्योंकि चार से भाग देंगे तो चार का जो मल्टीपल होगा वो तो सिक्स आ जाएगा और जितना एक दो बचा होगा वो हम मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है, इजी हो जाएगा। अब मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। अब जैसे 235 है, अब इसमें आप चार का डिवाइड करो तो चार चार पंजे बीस, ठीक है, बीस, यहाँ पे कितना बच गया, तीन, पैंतीस, तो चार अठे बत्तीस, यहाँ पे कितना बच गया, ये कितने का मल्टीपल हो गया, फिफ्टी एट, फिफ्टी एट एक हो गया और यहाँ पे कितना बच गया, तीन। तो अब आप यहाँ पे इस दो को क्या लिख सकते हो, सिर्फ दो को ही लिखना है, बाकी को लिखने से कोई मतलब नहीं है। टू की पावर फिफ्टी एट इंटू टू की पावर थ्री बच गया। तो अब आपको पता है फिफ्टी एट तो ये क्या हो गया, फोर का मल्टीपल हो गया कि फोर को जब हमने डिवाइड करा तब मतलब फिफ्टी एट जोड़े बनेंगे चार चार के, ठीक है। तो तब तो हमेशा क्या आएगा, सिक्स ही आएगा। तो ये आ गया आपका सिक्स। अब टू की पावर थ्री कर लो, टू की पावर थ्री करोगे तो आप क्या आएगा, दो दूनी चार और चार दूनी आठ, छः आठे अड़तालीस। अब अड़तालीस का आठ आपका क्या हो जाएगा, यूनिट डिजिट हो जाएगा। तो दो, जब भी आपका यूनिट डिजिट दो होगा तो आप क्या करोगे, जब भी आपका यूनिट डिजिट दो होगा तो टू की पावर फोर हमेशा सिक्स होती है, वो हमें पता है, तो हम उसको चार से डिवाइड करेंगे और जो रिमेनिंग रह जाएगा उसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब हम एक जो है एग्जाम्पल और लेते हैं इसका, ठीक है। एक एग्जाम्पल क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल और लेते हैं। जैसे आपने लिया सेव, सेवन एट टू और उसका लिया आपने फाइव नाइन नाइन। अब आप क्या करोगे, इसमें चार का डिवाइड करोगे, आपको पता है ठीक है, ये कितना आया? चार एकम चार, यहाँ पे, ठीक है, चार चौके सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, तीन बच गया और चार निम छत्तीस, और यहाँ पे क्या बच गया आपका? तीन बच गया, बच गया ना, ठीक है, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनचालीस। अब आप इसको हमने अभी अभी पढ़ा है, हम इसको क्या लिख सकते हैं? One forty nine into two की पावर थ्री, ठीक है। तो जब इसको वन फोर्टी नाइन बार होगा तो ये क्या होगा, इसका क्या होगा, ये हो जाएगा आपका सिक्स आएगा और ये क्या आएगा आठ, छः आठ अड़तालीस, वही आठ जो है वो क्या आएगा आपका यूनिट डिजिट आएगा। आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। टू का जो रूल था आपको यूनिट डिजिट निकालने का वो समझ में आया। मैं आपको पहले ही क्वेश्चन से पहले ही हर चीज़ क्लियर कर देना चाहती हूँ ताकि मैं आपको क्वेश्चंस करवाऊँ तो आप फटाफट आंसर्स करो, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट यूनिट डिजिट निकालने का अगला रूल क्या है। हमने दो रूल्स पढ़ लिए, अब हम आते हैं हमारे तीसरे रूल पे। तीसरा रूल क्या है? यूनिट डिजिट। तीसरा रूल आता है फोर और एट का। किसका? फोर और एट का कैसे निकालेंगे? यदि हमारी यूनिट डिजिट फोर है, अब जैसे देखो two three eight six four ये है, ठीक है, और दे दिया आपका टू थ्री नाइन, ठीक है, आपके ये दे दिया। अब इसी तरह एट का, तो अगर अब आप इसका यूनिट डिजिट कैसे फाइंड आउट करोगे वो, तो हम इस, हमें इसमें एक चीज़ पता है कि चार की पावर चार करोगे और आठ की पावर चार करोगे तो ऑलवेज आपका क्या आएगा, सिक्स आएगा। क्या आएगा देखो करके देख सकते हो आप, चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, ठीक है, और चौंसठ चौके आपके क्या आएगा दो सौ छप्पन, तो छः आ गया। इसी तरह आठ को भी चार बार मल्टीप्लाई करोगे, आठू आठू चौंसठ, चौंसठ को फिर आठ से कितना आ जाएगा, चार आठे बत्तीस, और फिर आठ से दो आठे सोलह। तो हर कंडीशन में आपका यूनिट डिजिट क्या आ रहा है, चार की पावर चार करने पर भी और आठ की पावर चार में भी सिक्स आ रहा है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेम चार से भाग देंगे। अब हम, मैं आपको यहाँ पे क्लियर करती हूँ, चार से भाग देंगे। देखो अब यहाँ से चार से भाग देते हैं, ये कितना आया, चार आठे चार पाँचे बीस, यहाँ पे कितना आ गया तीन, थर्टी नाइन, तो चार नीम छत्तीस, कितना आया चार नीम छत्तीस, और यहाँ पे कितना बच गया छत्तीस, ये सही है ना, चार पाँचे बीस, तीन बच गया, चार नीम छत्तीस, छत्तीस, अब बच गया कितना यहाँ पे तीन। तो अब आप इसको क्या लिख सकते हो, चार की पावर फिफ्टी नाइन इंटू चार की पावर थ्री। ये करोगे तो आपका सिक्स और चार की पावर तीन आप करके देख सकते हो, इतना मल्टीप्लाई तो चार चौक सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ का चार, चार छिक चौबीस, अब चौबीस का चार जो है वो आपका यूनिट डिजिट हो जाएगा। एनी डाउट, समझ में आया? ट्राई कर रही हूँ आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप एकदम छोटे छोटे तरीके से ही समझाऊं, तो आई होप आपको समझ आ रहा होगा। फिर भी कुछ डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। देखो अभी यूनिट डिजिट हमारा समझ में आया फोर का, अब हम एट का देखते हैं। सेम मेथड जो है हमारा एट का है, ठीक है। अब देखो जैसे सेवन एट एट, ठीक है। अब इसमें भी इसमें भी हमने ले लिया फाइव नाइन नाइन। अब इसमें भी क्या करेंगे हम, किसका डिवाइड करेंगे, चार का। तो चार एकम चार ये हमने किया था चार से डिवाइड, बट कोई नहीं, फिर से कर लेते हैं। चार एकम चार, ठीक है, चार चौके सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, चार नीम छत्तीस, छत्तीस और ये क्या आया तीन। तो अब आपको पता है ये कितना 149 के चार चार के कितने हो गए, 149 जोड़े हो गए, एट की पावर थ्री। तो एट की पावर 149 करेंगे तो आपका क्या आ जाएगा सिक्स, और एट की पावर थ्री करोगे तो आपको पता है आठू आठू eight into eight into eight, आप इसको कर सकते हो, आठू आठू चौंसठ, चार आठे चार आठे बत्तीस, बत्तीस का दो, अब छः दूनी बारह और बारह का दो जो है वो आपका क्या आ जाएगा यूनिट डिजिट। है ना इजी, एनी डाउट, समझ आया? एट का रूल भी समझ में आ गया? आ गया तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। बाकी इसके क्वेश्चंस जो है वो भी करवाऊंगी, बट पहले जो है वो आपका कंसेप्ट क्लियर करना ज़रूरी है, ठीक है। अब देखो आपका फोर और एट का भी हो गया। नेक्स्ट जो है अब हम किस पे रूल पे आते हैं, नेक्स्ट जो है हमारा यूनिट डिजिट क्या होना चाहिए, थ्री और सेवन के रूल पे आते हैं, ठीक है। यदि कोई भी संख्या उसका यूनिट डिजिट हमारा क्या है, थ्री है और सेवन है, तो हम क्या करेंगे उस कंडीशन में? देखो इसमें भी सेम चीज़ लगेगी कि यदि आप थ्री की पावर फोर करते हैं और सेवन की पावर फोर करते हैं तो उस कंडीशन में हमेशा आपका यूनिट डिजिट क्या आएगा? वन आएगा। आप करके देख सकते हैं, तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस तिया इक्यासी। मतलब आपको पता है थ्री की पावर फोर करते हो तो यूनिट डिजिट वन आएगा। सेवन का भी करके देख सकते हो आप, सातु सातु उनचास, ठीक है। फिर उसका क्या आ जाएगा? सेवन इंटू सेवन इंटू सातु सातु उनचास, नौ, नौ साते तिरसठ और तीन साते इक्कीस, ठीक है। तो इन दोनों कंडीशन में आपका जो पावर है वो क्या आएगा? मतलब यहाँ भी आपके क्या लगेगा, यहाँ भी आपको पता है कि फोर से भाग देने का रूल ही लगेगा, ठीक है। एक ही रूल से सारे समझ आ रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। तो हम यहाँ पे भी क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। क्या करेंगे, चार से भाग देंगे। अब देखो जैसे इसकी पावर टू सेवन फाइव है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें तीन का भाग देंगे तो ये क्या आ जाएगा, तीन नी में सत्ताईस और तीन एकम, सॉरी यहाँ हम चार का भाग देंगे, ठीक है। चार चार छिके चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, तीन बच गए तो चार अठे बत्तीस, और यहाँ पे कितना बच गया, तैंतीस चौंतीस पैंतीस, तीन बच गया आपका। तो अब हम वही रूल लगाएंगे, थ्री की power sixty eight into three की पावर थ्री। आपको पता है थ्री की पावर सिक्सटी एट का तो क्या हो जाएगा वन, क्योंकि चार के कितने जोड़े बन जाएंगे सिक्सटी एट, उनका आंसर ऑलवेज क्या होगा वन ही आएगा, ठीक है, वन ही आएगा ना। इंटू आपका तीन और बचता है तो तीन तीय नौ और नौ तीय सत्ताईस, सत्ताईस का सात, तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा यूनिट डिजिट, आपका यूनिट डिजिट आ जाएगा सेवन, ठीक है। अब देखो, अब इसी तरह हम सेवन का लेते हैं, नाइन वन सेवन उसका हमने लिया, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे, चार का डिवाइड करेंगे, चार एकम चार, ठीक है, एक बच गया, चार एकम चार, चार दूनी आठ, नौ दस ग्यारह, तीन चार आठे बत्तीस, चार एकम चार, चार दूनी आठ, नौ दस ग्यारह, तीन बच गए तैंतीस, चार आठे बत्तीस और यहाँ पे बच गया एक। ठीक है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, one two eight into seven की पावर वन। तो वन टू एट क्या आ जाएगा, वन इंटू सेवन की पावर वन क्या हो जाएगा, सात एकम सात। तो इसका आंसर भी आपका यूनिट डिजिट क्या आ जाएगा, सेवन। इसका यूनिट डिजिट भी क्या आ जाएगा आपका, सेवन। ठीक है, कोई डाउट समझ में आया? तो हमने जो है वो यूनिट डिजिट से रिलेटेड हमने कितने रूल्स पढ़ लिए, सिर्फ हमारा किसका बच गया, एट तक के हमने सारे रूल्स पढ़ लिए हैं कि यूनिट डिजिट हम किस तरह से निकालेंगे। अब हमारा यूनिट डिजिट निकालने का लास्ट डिजिट बचा है नाइन। अब नाइन जब हमारा यूनिट डिजिट हो तो वो भी देख लेते हैं हम कि हम किस तरह से निकालेंगे। तो नाइन का यूनिट डिजिट निकालने का बहुत सिंपल है। यदि कोई भी संख्या का यूनिट डिजिट, किसका, कोई भी संख्या का यूनिट डिजिट आपका नाइन है, तो यदि उसकी घात पावर, ध्यान से सुन लेना, विषम है मतलब ओड है, तो आपका यूनिट डिजिट मतलब उसका आंसर हमेशा क्या आएगा, नाइन आएगा। और यदि उसकी घात सम है मतलब यूनिट डिजिट क्या है, वन है। यूनिट डिजिट क्या है, यूनिट डिजिट यदि सम है तो ऑलवेज क्या आएगा, वन आएगा। ठीक है, यदि आपकी यूनिट डिजिट किसी भी संख्या की यूनिट डिजिट नाइन है और उसकी पावर यदि विषम है, ओड है, तो नाइन आएगा, और यदि उसकी पावर सम है, इवन है, तो वन आएगा। ठीक है, ऑलवेज। अब देखो जैसे टू थ्री नाइन, इसकी पावर आपकी आ गई वन फोर टू, तो ये क्या हो गई पावर सम है, तो इसका आंसर वन आ जाएगा। आपको बिना देखे टिक करना है। ठीक है, अगर यही लेते हैं हम वन फोर्टी थ्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, नाइन। उसकी पावर के, उसका आंसर क्या आ जाएगा, नाइन, और इस कंडीशन में आंसर आएगा वन। आपको बिना देखे टिक करना है, कोई भी डाउट हो आपको इसमें कोई डाउट नहीं रखना है। ठीक है, आपको अगर एग्जाम में आ जाता है तो अपना टाइम वेस्ट किए बिना इस पर फटाफट टिक कर देना है और आपका जो है टाइम भी सेव करना है। ठीक है, तो हमारा जो है वो यूनिट डिजिट का जो रूल्स रूल है हमने वो अच्छे से पढ़ लिया। ठीक है, अब हम नेक्स्ट उस पर चलते हैं। हमारे नेक्स्ट क्या है, अब हमने पहले जो है वो हमारे नंबर कैसे आया, नंबर के जो है कौन कौन से नंबर्स होते हैं वो समझ लिए हमने, नंबर का ऑर्डर क्या होना चाहिए, असेंडिंग डिसेंडिंग हमने वो पढ़ लिया, ठीक है। फिर हमारी कितनी संख्याएँ पॉसिबल है वो पढ़ लिया। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, उसके बाद हमने यूनिट डिजिट, जो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है नंबर सिस्टम का, जो बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट है वो क्या है आपका डिविजिबिलिटी रूल, जो बहुत इम्पोर्टेंट है। ये बेसिक चीज़ें हैं, मैं डिटेल से करवा रही हूँ क्योंकि जब तक ये क्लियर नहीं होंगी तब तक आप आगे नहीं समझ आएगा, ठीक है। डिविजिबिलिटी रूल, विभाज्यता का नियम, विभाज्यता का नियम, विभाजकता या विभाज्यता का नियम, ठीक है। डिविजिबिलिटी रूल का क्या मतलब है? डिविजिबिलिटी रूल का मतलब है कि आप फटाफट देखते ही संख्या को बता दो कि इसमें दो का भाग जाएगा, इसमें पाँच का जाएगा, इसमें छः का जाएगा, इसमें नौ का, आठ का, सेवन का। आपको अगर पूछा जाता है कि इसमें पंद्रह का भाग जाएगा तो आप तुरंत बता सकते हो कि हाँ इसमें जाएगा। आपको सिर्फ आंसर टिक करना है, ठीक है। डिविजिबिलिटी रूल वो होता है, विभाजकता का नियम। तो आज हम कुछ इजी इजी जो डिविजिबिलिटी रूल है वो पढ़ेंगे, बाकी के जो है वो कल पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम हमारा डिविजिबिलिटी रूल स्टार्ट करते हैं। पहला डिविजिबिलिटी रूल क्या है? सबसे पहले हम टू का, जो सबसे इजी है आपको भी पता है। टू का अगर आपको कैसे पता चलेगा कि इस संख्या में दो का भाग जाता है, तो यदि उसका यूनिट डिजिट जीरो होगा या कोई सम संख्या होगी, क्या होगी, या तो जीरो होगी या कोई सम डिजिट होगा। उसका जो लास्ट डिजिट है यूनिट डिजिट, वो क्या होगा, या तो जीरो या कोई सम होगा। तो क्या होगा, उसमें दो का पूरा पूरा भाग जाएगा। जैसे फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, टेन हो गया, ठीक है। अब इनमें सब में आपके क्या, अगर आप देखो तो दो का सब में भाग जा रहा है। ये सब क्या है आपके सम है। देखो दो, ये तीन, चार, ये पांच बार जा रहा है, ठीक है। देखो सिक्स एट टू, अब ये दो क्या हो गया आपकी सम संख्या हो गई, तो दो में दो का इसमें पूरा पूरा भाग जा रहा है, दो तिया छः, दो चौके आठ, दो एकम दो, ठीक है। समझ में आया दो का डिविजिबिलिटी रूल? दो का तो बहुत इजी है, आप स्टार्टिंग से ही पढ़ते आ रहे हो दो की टेबल। हाँ, इसमें दो यदि सम संख्या है तो इसमें दो का भाग जाएगा, ठीक है। ये तो बहुत बेसिक था। अब हम हमारे नेक्स्ट रूल पे आते हैं। सेकंड नंबर क्या है आपका, तीन का। तीन का रूल क्या है? तीन का रूल है आपका, यदि कोई भी संख्या उस संख्या के सभी अंकों का योग सभी संख सभी संख जो संख्या है उसके सभी अंकों का योग करेंगे और उस योग में आप क्या करोगे, उस योग में यदि आपका तीन का भाग जाता है तो आपका क्या हो जाएगा, वो तीन से विभाज्य हो जाएगा। जैसे हमने एक संख्या ली थ्री फोर एट थ्री, अब हम देखते हैं इसमें तीन का भाग जाता है नहीं जाता, तो हम इन सबको टोटल करेंगे, three plus four plus eight plus three, चार तीन सात, सात और तीन दस, दस और आठ अट्ठारह, तो अट्ठारह में आपके तीन का भाग जाता है, यस जाता है, मतलब इस पूरी संख्या में आपका तीन का भाग चला जाएगा। अब हम एक संख्या और लेते हैं वन थ्री थ्री एट, अब इसका भी टोटल करके देखते हैं, one plus three plus three plus eight, okay, one plus three four, four और थ्री सेवन, सेवन और eight fifteen, fifteen plus three, yes इसमें भी जाता है, तीन पाँच पंद्रह, तो ये भी हो जाएगा। एक संख्या हमने और ली वन फाइव सिक्स सेवन, इसमें चेक करते हैं हम, one plus five plus six plus seven, तो पाँच और एक छः, छः और छः बारह, बारह और सात कितना हो जाएगा उन्नीस, इसमें आपका तीन का भाग नहीं जाता, तो ये संख्या तीन से डिविजिबल नहीं है। ठीक है, समझ में आया तीन का डिविजिबिलिटी रूल? हमने दो का पढ़ लिया, तीन का पढ़ लिया। अब हम हमारे नेक्स्ट डिविजिबिलिटी रूल पे चलते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, चार का। नेक्स्ट किसका है, चार का। चार में जो लास्ट के टू डिजिट है, क्या है, कोई भी संख्या है उसके लास्ट के टू डिजिट में आप क्या करोगे, चार का भाग दोगे। क्या करेंगे, यदि लास्ट के टू डिजिट मतलब इकाई और दहाई, लास्ट दो डिजिट में यदि चार का भाग पूरा पूरा चला जाता है तो मतलब उस पूरी संख्या में चार का भाग आपका चला जाएगा, मतलब वो आपका क्या हो जाएगा, इकाई और दहाई के अंदर। अब देखो जैसे हमने संख्या ली one five six eight nine two, अब इन दोनों में आप चार का भाग दे के देख लो, चार दूनी आठ, चार तीय बारह जाता है, मतलब इस पूरी संख्या में ही चार का भाग आपका चला जाएगा। अब देखो one five four three six, अब आपको पता है यहाँ पे अगर थर्टी सिक्स है, चार नीम छत्तीस आपको पता ही है मतलब पूरी में, और इसकी जगह यहाँ पे थर्टी एट होता, थर्टी एट होता तो ये चार का भाग नहीं जाता, तो ये पूरी जो संख्या है वो चार से डिविजिबल नहीं होती। आपके इस इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि ये जो संख्या है वो चार से डिविजिबल नहीं है या नहीं, आपको ऑप्शन दे दिए जाएँगे इसमें से कौन सी चार से डिविजिबल है। डायरेक्ट क्वेश्चन पुटअप होते हैं, इसलिए ही आपको सारी चीज़ें जो है वो डिटेल में समझा रही हूँ। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका जो सबसे इजी है और आप लोगों को पता भी होगा, लेकिन फिर भी एक बार बता देती हूँ। पाँच का डिविजिबिलिटी रूल क्या है? आपको पता है, कोई भी संख्या उसका यूनिट डिजिट यदि क्या हो, ज़ीरो हो, पाँच हो, तो वो किससे डिविजिबल हो जाएगी? पाँच से उसका पूरा पूरा भाग चला जाएगा। आपको पता ही है, यदि कोई भी संख्या के लास्ट में ज़ीरो है या पाँच है, जैसे 125 हो गया, 240, 8535, ज़ीरो, तो इन सब में क्या चला जाएगा आपका? पाँच का पूरा पूरा भाग चला जाएगा। आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, पाँच का तो आपको पता ही होगा, लेकिन फिर भी एक बार एक्सप्लेन कर दिया मैंने, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट अब हमारा रूल आता है सिक्स का। किसका आता है? सिक्स का। सिक्स का डिविजिबिलिटी रूल क्या है? यदि किसी भी संख्या में आपका दो का और तीन का पूरा पूरा भाग चला जाए, it means वो किससे डिवाइड हो जाएगी? वो सिक्स से। तो उस संख्या में आपको देखना पड़ेगा दो का भी जाता है और तीन का भी जाएगा। यदि दोनों में से एक का भी नहीं जाएगा तो उसमें सिक्स का नहीं जाएगा, ठीक है। क्योंकि देखो अब जैसे one five six eight nine two, अब आपको पता है दो में तो जा रहा है क्योंकि उसका यूनिट डिजिट क्या है, दो है, सम संख्या है, तो आपको दो को तो चेक करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको तीन को चेक करना पड़ेगा। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल करना पड़ेगा। One plus five plus six plus eight plus nine plus two, तो पाँच और एक छः, छः और छः बारह, बारह और आठ बीस, बीस और नौ उनतीस, उनतीस और दो इकतीस, और आपको पता है इकतीस में तीन का भाग नहीं जाएगा, मतलब इस संख्या में छः का भाग नहीं जाएगा, ठीक है, क्लियर। अब अगर आप एक तो छः का भाग देने बैठते, ठीक है, और एक आपने फटाफट, ये तो मैंने आपको लिख के दिखाया, आपने वैसे ही अपनी उंगलियों पे टोटल कर लिया और आपको पता चल गया कि ये तीन का भाग, तो आप डायरेक्ट इसका आंसर कर सकते हो, ठीक है। ये मैंने समझाने के लिए बताया। अब एक संख्या और ले लेते हैं हम, एक संख्या और, ठीक है, one four five nine two six, तो ये दो से तो जाएगी ही जाएगी, आपको पता है ये सम संख्या है। अब हम इसका टोटल करते हैं, इसका सीधा टोटल करते हैं, वन और फोर फाइव, फाइव और फाइव टेन, टेन और नाइन नाइनटीन, नाइनटीन और टू, नाइनटीन और टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और सिक्स ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन में आपका क्या आ जाएगा, तीन में सत्ताईस, तीन का पूरा पूरा भाग चला जाएगा, मतलब ये छः से आपके विभाज्य हो जाएगी, ठीक है, अंडरस्टैंड। अब देखो नेक्स्ट, हमने छः का भी डिविजिबिलिटी रूल पढ़ लिया। अब आता है आपका अगला आठ का।
आठ का डिविजिबिलिटी रूल क्या है? लास्ट के थ्री डिजिट्स में, किसमें? लास्ट के थ्री डिजिट में यदि एट का भाग जा रहा है, लास्ट के थ्री डिजिट्स में यदि एट का भाग जा रहा है तो मतलब उस संख्या में पूरी में भाग चला जाएगा। अब देखो जैसे five four eight nine two ये संख्या है, इसमें तीनों में देखो आपका पूरा पूरा भाग जा रहा है या नहीं जा रहा। हम ये चेक करते हैं कि इसमें पूरा पूरा भाग जा रहा है। यदि इन तीन जो लेटर्स हैं, ये तीन जो अंक हैं, इसमें यदि लास्ट की थ्री जो संख्या है इसमें यदि आठ का भाग चला जाएगा तो ये तो चलो हम इसमें चेक भी कर सकते थे, लेकिन तो हमें ये, ये देखने की ज़रूरत नहीं, इस पूरी में ही भाग चला जाएगा। ठीक है, देखो अब जा रहा है आठ एकम आठ, आठ एकम आठ, बारह, आठ एकम आठ, नहीं जा रहा, मतलब इसमें पूरी में ही आपका आठ का भाग नहीं जाएगा। अब देखो एक और चेक करते हैं, six four one five one two. अब इसमें शायद आपको देखने की ज़रूरत नहीं है भाग जाएगा या नहीं जाएगा। इन थ्री डिजिट्स में देखो भाग जा रहा है नहीं जा रहा, तो आठ ठीक है अड़तालीस, आठ ठीक है अड़तालीस उनचास पचास इक्यावन बत्तीस, आठ चौके बत्तीस। अगर आपको पता हो तो ये एट की क्यूब भी है, तो एट की क्यूब आपको पता है तो ये तो सीधा ही आपको पता होगा, तो इसमें पूरी में एट का भाग आपको आपका चला जाएगा, आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली जो है इसमें आपका एट का भाग चला जाएगा। ठीक है, समझ में आया। एक संख्या और लेते हैं, five one three eight six three two. ठीक है, अब इसमें देखते हैं आपका कि थ्री का भाग जा रहा है या नहीं जा रहा, सॉरी एट का, तो आठ छिके अड़तालीस, आठू सातू छप्पन, आठू सातू छप्पन, यहाँ पे कितना बच गया, चार तीन सात, आठ नहीं बहत्तर, मतलब इसमें पूरी पूरी में आठ का भाग चला जाएगा, आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट जो हमारा डिविजिबिलिटी रूल है वो किसका है, नाइन का। हमने वन का पढ़ लिया, टू का, थ्री का, फोर का, फाइव का, सिक्स का, एक बार हमने सेवन का छोड़ दिया, ठीक है, हमने एट का पढ़ा, अब हम नाइन का पढ़ रहे हैं। ठीक है, नाइन का डिविजिबिलिटी रूल क्या है, जो थ्री का है वही नाइन का है। क्या है, जो थ्री का है वही नाइन का है। हमने थ्री का क्या पढ़ा था, सभी अंकों का योग, किसी भी संख्या के सभी अंकों का योग जो है, अंकों का योग वो क्या अगर नौ से विभाज्य है तो सभी अंकों का योग जो है वो नौ से विभाज्य है तो वो पूरी संख्या किसमें जाएगी? नौ में भाग जाएगी। अब जैसे हम यही लेते हैं थ्री फोर थ्री एट, इसका टोटल हम हमारा क्या आएगा? Three plus four plus three plus eight, चार तीन सात, सात तीन दस, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह डिवाइड बाय नौ, तो नौ दूनी अट्ठारह, मतलब इसमें पूरा पूरा भाग आपका चला जाएगा। क्या जाएगा? पूरा पूरा भाग चला जाएगा। अब देखो next, two nine zero three four, ठीक है। अब इसका टोटल करते हैं हम, two plus nine plus zero plus three plus four, तो नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और तीन, ग्यारह और तीन चौदह, चौदह और चार अट्ठारह। अब अट्ठारह में आपको पता है नौ का भाग जाएगा, मतलब इसमें भी नौ का पूरा पूरा भाग चला जाएगा। ठीक है, कंसेप्ट क्लियर, समझ में आया। अब हमने नौ तक के डिविजिबिलिटी रूल्स पढ़ लिए। अब हम हमारा आज का लास्ट डिविजिबिलिटी रूल समझा रही हूँ। कल जो है, आज मैंने थोड़े जो इजी इजी थे वो आपको समझा दिए, कल जो थोड़े ट्रिकी हैं कल वो समझेंगे। अब दस का तो आपको पता ही है, अगर लास्ट का आपका यूनिट डिजिट जीरो है कोई भी संख्या का, तो वो किससे डिवाइड जाएगा? जी दस से जाएगा, आपको कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आई थिंक आपको समझ आया होगा। छोटी से छोटी चीज़ जो है वो बेसिक से समझाने की ट्राई कर रही हूँ ताकि ताकि आपका कोई भी कंसेप्ट जो है वो छूटे नहीं और आपको क्वेश्चंस जो है वो आप फटाफट निकाल पाओ। ठीक है, तो आप क्लास जो है वो वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको हर चीज़ समझ में आएगी। आ, कुछ भी स्किप मत करिए। ठीक है, so thank you so much video को इतना पसंद करने के लिए और मेरे पढ़ाने के तरीके को। सो आज के लिए बाय बाय, कल फिर मिलते हैं।